Hello my YouTube family, hope so that आप सब बहुत अच्छे होंगे। Myself Manpreet and you are watching your favourite channel IELTS Wala India. Right now हम लोग बात करने वाले Listening Tips के बारे में, जो 9 बैंड स्कोर किए हैं। अगर आपका लिसनिंग में बैंड स्कोर कम आ रहा है तो इस वीडियो को फुल देखना, तभी आपको समझ आएगा। तो होप सो that इस वीडियो को देखने के बाद अगर आप these type of tips को यूज़ करेंगे, आपका बैंड स्कोर इंक्रीज हो सकता है आपके इंस्टीट्यूट में प्लस आपके रियल IELTS exam में। Step 1, listening always backup process. कहने का मतलब ये है कि जब भी कोई लिसनिंग स्टार्ट होती है, जहाँ लिसनिंग में हमारे क्वेश्चन आते हैं, जैसे 1 2 3 4 5 6 क्वेश्चन है, मेरे से थर्ड क्वेश्चन मान लो स्किप हो गया। अगर मेरे से थर्ड क्वेश्चन स्किप हो गया तो अगेन 5 6 तक वो अपने क्वेश्चन को कंप्लीट करेगा स्पीकर, तो अगेन वो थर्ड क्वेश्चन का आंसर रिपीट करेगा। डेफिनेटली लिसनिंग हमेशा रिपीट होती ही होती है जब आप करने बैठते हो। 1 2 5 1 2 6 वो जब क्वेश्चन को बोलता है। तो सबसे बड़ी चीज़ है कॉन्सेंट्रेट। हमें 100% अपना देना होगा लिसनिंग को। जब हम आसपास में देखते रहते हैं, मेरा फ़ोन की वाइब्रेशन चल रही है, मुझे कॉल आ रहा है, तो हमारा कॉन्सेंट्रेट टूट जाता है। अगर आप 100% कॉन्सेंट्रेट करोगे अपनी लिसनिंग में, तभी आपका बैंड स्कोर अच्छा आएगा। पहली ट्रिक, जब आप लिसनिंग करने बैठते हो तो आप फर्स्ट टाइम लिसनिंग को करो बट उसके आंसर मत देखो। सेकंड टाइम अगेन फिर करो बट उसके आंसर मत देखो। जब थर्ड टाइम आप लिसनिंग को करोगे उसके बाद आप अपने आंसर चेक करना, तो नियर अबाउट अगर देखा जाए तो 40 से 40 आपके राइट हो सकते हैं। मतलब 9 बैंड से 9 बैंड आपके डेफिनेटली आएंगे। 3 बार लिसनिंग करने का मतलब ये है कि आपकी ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस होगी। Because all the world is lying, don't fool yourself to make a fool. Means that कि सभी दुनिया है बेवकूफ़ बनाने के लिए, खुद को बेवकूफ़ ना बनाएं। अगर आप अपने आप से चीट करोगे, अपने आप को भी बेवकूफ़ बनाओगे तो आपके लिए गुड नहीं है। दुनिया है बेवकूफ़ बनाने के लिए, यार उनको बनाओ, बट अपने आप को क्यों बेवकूफ़ बनाना। टारगेट लेके चलो अपना 9 बैंड का। जब आप टारगेट लेके चलोगे 9 बैंड का तो तभी जाकर 7.5 या 8 बैंड स्कोर आपके आएंगे। फॉर एग्जांपल that हम हमेशा बोलते हैं वही से पावर, है ना, हम हमेशा बोलते हैं कि पावर, बट जब हम लिसनिंग करने बैठते हैं तो वो क्या बोलते हैं, पाव। हम पावर सोचते हैं कि यार ये स्पीकर है ये पावर बोलेगा, बट वो पावर नहीं बोलता, वो पाव बोल देता है। तो हमारे, हमें पता नहीं चलता एक्चुअल में उसने बोल क्या दिया। जो स्टूडेंट्स वीक हैं लिसनिंग में, वो 3 बार एक लिसनिंग को करेंगे बट बिना आंसर देखे, थर्ड टाइम वो आंसर देखेंगे तभी उनके लिए वो बेस्ट है। These type of words आपको समझ आएंगे, because हम इंग्लिश गाने नहीं सुनते, हम इंग्लिश मूवीज़ नहीं देखते, तो हमें स्पेलिंग वगैरह पता नहीं चलते लिसनिंग, लिखने में और सुनने में।
All the time practice noun word. Noun means कि नेम, जिन चीज़ों का नाम है, चाहे किसी पर्सन का नाम है, किसी इंडस्ट्री का नाम है, किसी जगह का नाम है, हमेशा जो फिलअप द ब्लैंक्स आती हैं वो हमेशा नाउन से आती हैं। 99.9% चांस होते हैं वो नाउन से ही आपको देखने के मिल-, मिलेंगी फिलअप द ब्लैंक्स। तो इसलिए अपने जो नाउन है, जो नेम है, उनको ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करें। एमसीक्यू इंट्रोडक्शन, एक एनर्जी लेवल। जब हम एमसीक्यू करने बैठते हैं तो क्या होता है कि स्पीकर की जो एनर्जी होती है वो होती है हंड्रेड परसेंट, सॉरी लेस होती है, बट जब हम अपनी लिसनिंग करने बैठते हैं तो हमारी एनर्जी हाई होती है। स्पीकर की स्टार्टिंग में लो होती है, हमारी हाई होती है, बट जब स्पीकर की एनर्जी हाई हो जाती है तो हमारी एनर्जी लो हो जाती है। लास्ट में स्पीकर की एनर्जी थर्ड पार्ट में आपको पता हाई हो जाती है तो हमारी लो हो जाती है, तब हम, अ, ऊट पटांग की हरकतें करने लगते हैं, ऐसे सिर हिला लिया, वैसे सिर हिला लिया, बैक पेन होने लगी, तो मीन्स हमारी एनर्जी लेस हो जाती है, तो जिसकी वजह से हमारे से क्वेश्चन के जो आंसर हैं वो छूट जाते हैं। अगर आप एमसीक्यू करने बैठते हो, just for example that A और बी, आप जस्ट ये सुनो कि जो क्वेश्चन पूछ रहा है और जो आंसर दे रहा है एक्चुअल में वो आपकी जो कॉपी के ऊपर लिखा हुआ है उसके अकॉर्डिंग है। आप जब भी एमसीक्यू आपको आए, आप जस्ट पहले क्वेश्चन की स्टेटमेंट पढ़ें, उसके बाद आप स्पीकर को सुने और आफ्टर दैट जो A B C D E है उसमें आप चूज़ करें भी ए आएगा, बी आएगा, सी आएगा या डी आएगा। बिकॉज अगर आप क्वेश्चन देखोगे उसके बाद आप A B C D E read read out करोगे तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। इसलिए आपको कंफ्यूज नहीं होना, जस्ट पहले क्वेश्चन को रीड आउट करो, उसके बाद स्पीकर को सुनो, उसके बाद आंसर को करेक्ट करो। अगर आपको मैप आता है तो मैप में आप अपनी left side right side page के ऊपर लिख लो west east north south, means वो चिन्ह बना लो तो आपका मैप इजीली हो जाएगा। बस आपको डायरेक्शन के ऊपर ध्यान देना है, नॉर्थ कह रहा है, वेस्ट कह रहा है, साउथ कह रहा है, क्या बोल रहा है स्पीकर। तो अगर आप उस चीज़ के ऊपर मैप के उस ट्रायंगल के ऊपर फोकस करोगे तो आपको मैप क्लियर करने में बहुत ज़्यादा आसानी होगी। अगर आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी तो गाइज इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, because we are always upload information.